तो हर किसी के माइंड में एक क्वेश्चन होता है कि हम टेक्नीशियन बने या लोको-पायलट बने, और उसी में कन्फ्यूज़न रहता है। तो ऐसा मेरी लाइफ में नहीं हुआ। मुझे पहले से ही मेरा एक मोटिव था कि मुझे ऐसी नौकरी करनी है जिसमें थोड़ा सा टाइम फ्रीडम हो। मनी अगर आप चाहते हो, कैसे बहुत सारे परिवारों की समस्याएं होती है, देखो मनी प्रॉब्लम मेरी भी थी, लेकिन कहीं ना कहीं मेरा जो मानना था कि अगर अपने पास टाइम का थोड़ा सा सही है तो अपन को टेक्नीशियन चूज करना चाहिए, क्योंकि लोको-पायलट में पैसा तो बहुत है। पैसे के लिए अगर आप अपन लोको-पायलट में जाते हैं तो मैं उसको बेस्ट बताऊंगा कि आप चूज कर सकते हो। लेकिन जैसे मेरा जो मानना था, मैं टाइम फ्रीडम चाहता था थोड़ा सा, कि मैं एक ऐसी नौकरी करना चाहता था। शुरुआत में ऐसे सोचते थे कि यार टीचर बन जाएं अपन, लेकिन जब देखा कि टेक्नीशियन जो है वाकई में एक टीचर की जॉब कर लो या टेक्नीशियन की जॉब कर लो, आपका उतना ही होता है। तो इसलिए मैं लोको-पायलट ना चूज करके मैंने टेक्नीशियन को ही चूज किया था। सर thank you sir.
बहुत ही बढ़िया, शानदार। देखिएगा आपको पता चल गया कि सर ने क्यों टेक्नीशियन चूज किया है, क्योंकि पैसे से ही महत्व नहीं, घर परिवार को अगर ज़्यादा समय देना है तो फिर इसके लिए आप टेक्नीशियन बखूबी नौकरी अच्छी, शानदार और राजा नौकरी है। चलिए मैं एक और बात बता दूं आपको कि दोस्तों अब ये पूछ रहे कि सर आपको इस प्रकार से जो है कितने टाइम हो गए अभी साल, कितने साल हो गए नौकरी में, कि जो आप लगे थे किस पोस्ट पर थे और वर्तमान में किस पोस्ट पर, प्रमोशन का क्या प्रोसेस है, थोड़ा सा ये बताइए। डिपार्टमेंटली वगैरह जो प्रमोशन होते हैं ना अपने, उसका बताइए थोड़ा सा।
जी सर। सर मेरा जो पोस्टिंग हुआ था 2009 में हुआ था। मैं जैसे ही 18 का कंप्लीट हुआ तो आरआरबी अजमेर से वैकेंसी निकली। एक दो में मैंने पहले भी दिया था, और जैसे अपना एसएससी 10+2 का भी पेपर मैंने फाइट किया था उस टाइम पे। और उसके बाद में जब आरआरबी अजमेर से ये टेक्नीशियन की निकली तो मैंने इसका फॉर्म डाला और सिलेक्शन भी हुआ, और एक साल के अंदर ही ये प्रोसेस कंप्लीट करके और हमारा सिलेक्शन ले लिया। और खुशी की बात है कि इसी अक्टूबर के महीने में मेरी 27 अक्टूबर 2009 की ज्वाइनिंग है, यानी कि 12 साल कंप्लीट होने वाले हैं मेरे। और रही प्रमोशन की बात, तो प्रमोशन बेसिक सी बात है कि वैसे तो आपका कहीं पे जहाँ पे भी आप जाते हो तो टेक्नीशियन में प्रमोशन बहुत अच्छे हो जाते हैं। लोगों को लगता है कि शायद प्रमोशन नहीं होंगे, लेकिन ज़्यादातर जगह पे प्रमोशन आपको मिल जाते हैं। दो साल का थोड़ा सा एक बाउंडेशन पीरियड होता है कि उसमें अगर आपको प्रमोशन मिल भी जाता है तो आपको पोस्टिंग दो साल के बाद में ही मिलेगी। जैसे टेक्नीशियन थर्ड में 1900 ग्रेड पे पे हम यहाँ पे लगे थे, 1900 के बाद में दो साल के बाद में हमें 2400 मिल गई। फिर उसके बाद में आज मैं 2800 पे हूँ और नेक्स्ट लेवल मेरा बयालीस सौ पे ग्रेड, क्योंकि अभी सेवन पे कमीशन में वैसे पे ग्रेड ख़त्म कर दिए, लेकिन वो पे ग्रेड के हिसाब से देखे तो शायद अगले साल तक मेरा बयालीस सौ में हो जाएगा। तो एक अच्छे प्रमोशन है, प्रमोशन की कहीं पे भी यहाँ कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हाँ, कुछ जगह ऐसा होता है कि जहाँ पे आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हो वहाँ के लोग अगर ज़्यादा हैं तो हो सकता है कि आपको साल छः महीने का थोड़ा सा वेरिएशन आ सकता है, बाकी तो लगभग टेक्नीशियन में दो से तीन साल के अंदर आपका प्रमोशन हो जाता है सर.
बहुत ही बढ़िया, शानदार।
Thank you sir.
उन्होंने प्रमोशन के लिए सारी प्रोसेस जो आपने क्वेश्चन पूछे उनका बताया। और एक लड़के का और क्वेश्चन है, आपको दौसा से ही है, आप दौसा से हो गए सर?
Ji sir.
हाँ, तो बोल रहा आपको लाइक कर रहा <laughs> इसके लिए thank you. चलिए अच्छी बात बेटा, हम है ना।
Thank you, thank you.
ठीक है, और शायद ये आपको जानता भी है, ठीक है, ओके चलिए, है ना, अच्छी बात है।
बिल्कुल जानते होंगे सर।
और मैं चाहता हूँ कि एक लड़का पूछ रहा है कि आपने जब आरआरबी में एग्ज़ाम दिया था उस टाइम आपके कितने नंबर आए थे और कितने में सिलेक्शन हुआ, कट ऑफ कितनी गई थी, थोड़ा सा ये बताइए, ध्यान हो तो अभी।
हाँ बिल्कुल सर, मेरे को पता है, क्योंकि एक्चुअली में देखो जो पेपर मेरा जो पहले से ही थॉट प्रोसेस रहा है पेपर को लेके, वो ये रहा है कि जब भी मैं कोई भी पेपर देता था तो मैं कोशिश करता था कि नेगेटिव मार्किंग मैं बिल्कुल भी ना करूँ। मुझे ये कभी नहीं रहा कि अगर सौ का पेपर है तो मेरे कम से कम अस्सी नंबर से आने चाहिए या अस्सी क्वेश्चन सही होंगे तो ही होगा। मैं हमेशा सोचता था कि अगर मेरे फिफ्टी प्लस है तो फिर मैं नेगेटिव मार्किंग पे कभी नहीं जाता था। और मैंने आरआरबी अजमेर से सिक्सटी फाइव क्वेश्चन किए थे और लगभग वो पूरे करेक्ट थे मेरे, और मैं जनरल फाइट हूँ आरआरबी अजमेर से, क्योंकि लोगों को ऐसा लगता था कि बहुत ज़्यादा, लेकिन कई बार क्या होता है कि बच्चे नेगेटिव मार्किंग बहुत ज़्यादा कर देते हैं कि मेरे क्वेश्चन कम हुए हैं इस वजह से, तो नेगेटिव मार्किंग आपकी क्रॉस मार्किंग ज़रूर करवा देते हैं वो। अगर आपने मान लो कि सत्तर क्वेश्चन भी किए और उसमें से दस क्वेश्चन गलत कर दिए तो साठ तो वैसे हो गए, साठ में से फिर दस का और कट गया, तो कहीं ना कहीं जो सिलेक्शन की जो प्रक्रिया होती है उसमें आप पीछे रह जाती हो।
बहुत
अगर आप साठ पे ही छोड़ देते तो शायद हो सकता है आपका साठ पे सिलेक्शन हो जाता, और पैंसठ नंबर पे मैं जनरल फाइट हूँ सर।
इसी बीच में बहुत बढ़िया बात बोली सर आपने। आप कैटेगरी जो है एसटी से बिलोंग करते हो, ठीक है, और उसके बाद आप जनरल फाइट किया, लोगों की मेंटलिटी रहती है कि नहीं ये तो जनरल में नहीं, मतलब एसटी में ही लगते हैं, ऐसा कुछ रहता है, मेरिट को इनकी कम मेरिट जाती है, ऐसा जो अब आप इसको क्या मैसेज दोगे इस चीज़ को?
जी सर, एसटीसी। हाँ हाँ, इसका मैसेज मैं ज़रूर दूंगा क्योंकि ये बहुत सारे लोगों का मानना भी होता है।
हम्म।
एक्चुअली में क्या होता है कि देखो, हम कोई भी कंपटीशन होता है ना, तो कंपटीशन में सर हर कैटेगरी के लोग बैठते हैं, और जहाँ तक लोग मानते हैं कि एसटी कैटेगरी वाले जनरल में चले जाते हैं तो वो जनरल कंपटीशन के साथ जाते हैं। ऐसा नहीं है कि अपने कि भाई जनरल एसटी का है उसको कोई प्लस करके उसको जनरल में दे दिया गया हो। जनरल की जो कट ऑफ जाती है, अगर आप उसको क्रॉस कर रहे हो, वो आपके अंदर काबिलियत है तो आप जनरल फाइट कर पाओगे, और अगर आपके अंदर वो काबिलियत नहीं है तो आप जनरल के लायक वैसे भी नहीं हो, तो फिर आपको ये भी नहीं कहना चाहिए कि मैं जनरल जाऊं या ऐसा कुछ भी, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। आपके टैलेंट अगर जनरल के हिसाब से है, क्योंकि टैलेंट किसी कास्ट को या किसी कैटेगरी को बिलोंग नहीं करता। टैलेंट एक इंसान का होता है, वो किसी में भी हो सकता है, वो किसी भी कास्ट में हो सकता है। तो आप अपने टैलेंट के हिसाब से जो आरआरबी का जो पैनल है वो आपका सिलेक्शन करता है, उसी के आधार पे आपका सिलेक्शन होता है सर।
बहुत ही बढ़िया शानदार बात बोली।
Thank you sir.
तो कहने का मतलब आप यूँ S C S T O B C general इनसे दिमाग न लड़ाए, सीधी सीधी बात है आपके अंदर टैलेंट है तो आप बखूबी तैयारी करें, सबका सिलेक्शन संभव है। अगर मेहनत करते हो, स्ट्रगल करते हो, संघर्ष करते हो तो सब चीज़ पॉसिबल है।
बिल्कुल सर,
और सर ने बता ही दिया कट ऑफ का सारा प्रोसेस, तो आप निश्चिंत रहिए, ठीक है, चिंता ना करिए। आप भी संभव है कि जनरल कट ऑफ फाइट करोगे और करते ही है ना, कोई ना कोई जब भी वैकेंसी आती है तो कोई ना कोई तो उसको करता ही है, तो इतना दिमाग पर जोर देने की जरूरत नहीं है, सभी लोग कर सकते हो, तो आप चिंता ना करें दोस्तों।
बिल्कुल करते हैं सर।
तो सब लोगों को जो है यहाँ पर, हाँ जी okay, dear sir exam ठीक है। अच्छा एक बात और है, बच्चों का एक क्वेश्चन है आपसे, ठीक है, वो ये क्वेश्चन है कि आपको क्या क्या रेलवे में सुविधाएं मिलती है, थोड़ा सा इनके बारे में बताइए बच्चों को कि सुविधाएं क्या क्या मिलती है।
जी सर। बिल्कुल सर, क्योंकि रेलवे का जो लोगों की मेंटलिटी होती है वो यही होती है रेलवे को लेके कि हमें बहुत सारी अच्छी सुविधाएं मिल जाएंगी, जैसे फ्री में अपनी यात्रा कर लेंगे कहीं पे भी।
हाँ हाँ हाँ
सबसे पहली सुविधा तो यही लोगों के मन में होती है।
हाँ
तो वो भी बिल्कुल सही बात है। रेलवे से जैसे अपन आप किसी भी फील्ड में चले जाओ, आप रेलवे में आ रहे हो तो आप रेलवे के कर्मचारी हो तो आपको रेलवे की जो सुविधाएं दी जाती है, जैसे फ्री पास आपको मिलते हैं, तीन सेट पास मिलते हैं, और शुरुआत के पाँच साल तक आपको सिंगल सेट ही मिलेगा। पाँच साल के बाद में आपको तीन सेट मिलना स्टार्ट हो जाते हैं। और जैसे आप अगर ग्रुप डी में हो तो आपको सेकंड क्लास का मिलता है, बाकी अगर टेक्नीशियन हो तो शुरू से ही थर्ड एसी का पास आपको दे दिया जाता है। और उसके बाद में जैसे जैसे प्रमोशन होता है तो आपका सेकंड एसी और फर्स्ट एसी तक आपको सुविधाएं मिलती है। उसके बाद में आपको पीटीओ भी दिए जाते हैं। वैसे बेसिक जो नियम होता है रेलवे का ये कि आप उससे यात्रा रिजर्वेशन करा के फ्री में आप जा सकते हो। और अगर आप पीटीओ लेते हो तो वन थर्ड किराया आपका लेते हैं। आप किसी भी रूट का पास ले सकते हो, आपको कोई पाबंदी नहीं है। रेलवे की तरफ से कोई बाउंडेशन नहीं होता कि आपको यही पास यही रूट लेना पड़ेगा। और उसमें ब्रेक जर्नी भी आप दे सकते हो बीच में कि आपको कहाँ कहाँ कौन कौन से स्टॉपेज पे आपको उतरना है सर। और इसके अलावा आपको मेडिकल सुविधाएं मिलती है रेलवे की।
वो
रेलवे के कुछ अपने खुद के हॉस्पिटल्स हैं, वहाँ पे भी आपको मिलेंगी। और वर्तमान में रेलवे ने बाकी जो प्राइवेट हॉस्पिटल हैं उनसे टाइप कर रखा है, तो आप वहाँ पे भी आप अपने फैमिली का इलाज करवा सकते हो। तो जो हेल्थ की सुविधाएं वो भी बहुत मेडिकल अच्छी सुविधाएं मिल जाती है रेलवे से। और उसके बाद में बच्चों के एजुकेशन को लेके है तो यहाँ से आपको शुरुआत में बच्चों दो बच्चों के ऊपर आपको यहाँ से एजुकेशन के लिए पेमेंट मिलता है। और पेमेंट सत्ताईस हज़ार एक बच्चे का मिलता है आपको।
सर वो पेमेंट कितना मिलता है? अच्छा, साल का।
और उसके बाद में जैसे हायर एजुकेशन पे जाते हैं बच्चे तो वहाँ पे आपको हायर एजुकेशन के लिए भी अलग से मिलता है रेलवे की तरफ से कि अगर आपका बच्चा हायर हायर एजुकेशन लेना चाहता है तो उसके लिए अलग से प्रावधान है।
हम्म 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 हम्म
तो रेलवे में वैसे बहुत सारी सुविधाएं हैं जिसका बहुत सारे लोगों को पता भी नहीं होता कि रेलवे के बहुत सारी ऐसी गुप्त सुविधाएं होती है जिनको हम जान भी नहीं पाते।
हम्म हम्म
तो ऐसी तो बहुत सारी सेवाएं हैं रेलवे बहुत सारी देता है।
हम्म हम्म,
एक बार सिर्फ आप रेल को अपनी सेवा दें, बाकी रेलवे अपनी पूरी सेवाएं आपके लिए न्यौछावर कर देगी।
क्या बात,
और रेलवे को मैं धन्यवाद दूंगा कि मुझे <laughs> इतनी सारी सुविधाएं मिली।
बहुत गजब की बात बोली। एक बार आप रेलवे को सेवा दीजिएगा, बदले में आपको टाटा उम्र सेवा मिलेगी। मतलब आप मेडिकल ले लीजिएगा, पास पीटीओ ले लीजिएगा, इसके अलावा स्टेडियम ले लीजिएगा, इसके अलावा बच्चों की शिक्षा को ले लीजिएगा, घर फैमिली की जो स्वास्थ्य का ध्यान कर ले लीजिएगा। इसके बाद में जो आपको स्विमिंग पूल तक की सुविधा मिलती है अगर आप चाहे तो, ठीक है ना।
बिल्कुल।
आपको नॉलेज होगी नहीं है तो मैं भी बता रहा हूँ सर के साथ साथ बैठ करके, ठीक है।
हम्म।
हाँ जी, तो ये सारी फैसिलिटीज इतनी सारी मिलती है जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते। और चाहे तो आप गेम्स में अगर इंटरेस्ट रखते हैं तो वो भी सुविधाएँ मिलती है कई प्रकार की। राजकमल, ठीक है, कई प्रकार की जो ऐसी बंद कर दो, ठीक है, कई प्रकार की सुविधाएं आपको यहाँ पर मिलती है। तो आपको मैं यही चीज़ बता रहा हूँ, तो एक एक चीज़ को आप यहाँ पर क्लियर कर सकते हो। तो सुविधाओं को लेकर के जो है एक आपका जो क्वेश्चन था वो बच्चों को आपने शेयर किया, ठीक है जी, ओके। तो यहाँ पर ठीक है, एक क्वेश्चन है कि इसका बंदे का सर्वेश का, ठीक है, वो ये पूछ रहा है कि सर आरआरबी का एग्ज़ाम इतना लेट क्यों हो जाता है, थोड़ा है कि इसका कुछ? <laughs> एग्ज़ाम।
सर इसके बारे में तो देखो कि अपन वैसे पैनल मेंबर नहीं है, वो बोर्ड बैठता है पूरा आरआरबी का होता है और एक सिलेक्शन प्रक्रिया होती है। अब मैं इसका एक एग्जांपल देखिए मैं आपको बता देता हूँ, जैसे हम घर से मैं इस चीज़ को आपको क्लियर करना चाहूँगा। अगर घर में हम एक नॉर्मल प्रोग्राम करते हैं, छोटा कोई प्रोग्राम करते हैं, तो अपन नॉर्मल एक दो दिन का किसी को भी बता कर हम प्रोग्राम कर देते हैं। लेकिन अगर हमें मान लो कि शादी करनी है तो शादी का प्रोसेस जो लंबा होता है, लोग कहे कि यार शादी में छः महीने कैसे लग गए, पहले लड़का देखेंगे, फिर उसकी सगाई करेंगे, फिर उसके बाद में जाके वो शादी का फाइनल प्रोसेस होता है। तो रेलवे में जब आप आरआरबी से सेलेक्टेड होते हो तो आरआरबी पहले वैकेंसी निकालेगी, आपको फॉर्म अप्लाई करने के लिए टाइम देगी, उसके बाद में आपकी एग्जाम प्रक्रिया चलेगी, फिर आपका सिलेक्शन करेगी, उसके बाद में जो पूरी प्रक्रिया है, सर प्रक्रिया में तो टाइम लगता ही लगता है। अब ऐसा तो है नहीं कि नॉर्मल किसी को, क्योंकि आप एक अच्छी सिलेक्शन पोस्ट आपको पेमेंट भी देंगे और आपको एक अच्छा काबिल इंसान बनाने के लिए ले रहे हैं, तो सिलेक्शन करने में टाइम लगता ही लगता है।
हम्म।
तो वो बोर्ड की प्रक्रिया होती है, तो उसमें तो ज़्यादा अपन कुछ कह नहीं सकते। बाकी वो उनकी तरफ से कोशिश करते हैं कि जल्दी की जाए, बाकी फिर कुछ टेक्निकल इशू आ जाते हैं तो वो <laughs> अलग बातें चलती है कि जिसमें चलता रहता है।
हम्म हम्म। अलग
बाकी कभी भी बोर्ड ये नहीं चाहता कि लेट वैकेंसी हो, क्योंकि उनको भी लोगों की ज़रूरत होती है सर।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
Thank you.
देखिए ऐसा है, न तो कभी बोर्ड चाहता है और कभी कभार कोई छोटी छोटी चीज़ें चलती रहती है, हो सकता है बीच में राजनीतिक रोड है, कई छोटी छोटी चीज़ें जो आती है, खैर इनको तो अपनी बस ये करेंगे, अपना विषय नहीं। अपना तो इशू ये है कि आपकी वैकेंसी जो है आती है, आप फॉर्म भरा करो, ठीक है। कोई भी चीज़ को लंबा प्रोसेस छः महीने ब्याह के लिए लग सकते हैं, शादी के लिए लग सकते हैं, तो क्यों नहीं वैकेंसी के लिए अगर छः महीने लग भी जाते हैं तो क्या हो गया, ठीक है।
बिल्कुल लग सकते हैं सर।
लगातार तैयारी जारी रखें, क्योंकि दो महीने में नौकरी लग भी नहीं सकता कोई इंसान। तो एक बच्चा के क्वेश्चन है कि सर आपने कितने टाइम तक तैयारी की थी और इस टाइम पीरियड में क्या आपको हमें कितने घंटे तक करना चाहिए, क्या और किस तरह से किताबों को पढ़ना चाहिए, सिलेबस क्या होता है, थोड़ा सा इसके बारे में गाइड कीजिएगा।
सर ये सबसे मेरा फेवरेट क्वेश्चन है ये। मुझे इस क्वेश्चन के बारे में मैंने काफ़ी लोगों को वैसे भी बताया है। तैयारी को लेके जो मेरा मानस रहा है और जिन जिन्होंने मेरे को गाइड किया था शुरुआत में, तो सबसे पहले तो दिमाग से ये निकाल दीजिए कि हम तेरह चौदह पंद्रह घंटे पढ़ेंगे तो ही हमारा सिलेक्शन होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपका जैसे अगर आरआरबी की अगर मैं बात करूं तो अगर आप पाँच से छः घंटे भी हाईएस्ट बता रहा हूँ मैं, ये तो मैं कभी इतना नहीं पढ़ा, क्योंकि मेरे जो गुरु थे मेरे से ऐसे बोलते थे कि बेटा अगर नींद आए ना तो सो जाना पहले, पढ़ना मत उस टाइम पे, क्योंकि एक्चुअली में जो सबसे बड़ी गलती होती है पढ़ते टाइम, हमें नींद आ रही है, हम किताब लेके आगे बैठे हैं, उस पढ़ने का कोई मतलब नहीं है सर। तो हमें जितना टाइम पढ़े, एक तो सबसे बड़ी बात होती है रेगुलरिटी।
आपका आज क्या लेवल है ये एग्ज़ाम में कोई मायने नहीं रखता। आज आपकी दसवीं में क्या परसेंटेज है क्या नहीं है, ये आगे के एग्ज़ाम में कोई मायने नहीं रखता। क्योंकि मैंने मेरी लाइफ में ऐसे एग्जाम्पल दिए हैं। और मैं मेरे ताऊ जी के लड़के की अगर बात बताऊं, जो शायद इन सब के लिए भी वो एक बहुत अच्छा मोटिवेशन का काम करेगा, कि मेरा जो ताऊ जी का लड़का है वो दसवीं में तीन बार फेल है, दसवीं में तीन बार फेल है सर।
वाह वाह, क्या बात, गजब की बात, शानदार सर।
चौथी बार में मैं उसके नंबर दे सकता हूँ, बसराम मीणा नाम है, और मैं नंबर दे सकता हूँ, आप बात कर सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो एक व्यक्ति जो दसवीं में तीन बार फेल हो चुका है, चौथी बार में दसवीं पास की है, तो आप सोच के देखिए कि क्या लेवल हो सकता है।
बहुत बढ़िया, हाँ
क्या वो बंदा कोई जॉब ले सकता है क्या?
बहुत गजब।
आपको सजेशन कौन दे रहा है, आपका जो सलाहकार है वो कौन है, ये सबसे बड़ा मायना रखता है इसमें। और मैं मेरी बात कहूँ तो मैं एक्चुअली में देखो, मैंने इतना टाइम तैयारी की भी नहीं, क्योंकि शुरुआत से मेरा एक मोटिव था कि मुझे जॉब लगना था। तो मैं जब बीए कर रहा था, मैं सेकेंड ईयर में मेरा जॉब लग गया था, तो मैंने सीनियर के बाद से ही थोड़ा थोड़ा पढ़ना स्टार्ट कर दिया था।
हम्म हम्म
और जब आप उस लेवल में होते हो तो आपकी लगभग जीके वगैरह सब कंप्लीट होती है। और मैं गवर्नमेंट आईटीआई से आईटीआई किया मैंने, तो मेरा थ्योरी बिल्कुल क्लियर था, क्योंकि टेक्नीशियन के हिसाब से अगर आप किसी भी आरआरबी में जाते हो तो आपका थ्योरेटिकल पार्ट जो होता है ना, उस पर आपकी पूरी कमांड होनी चाहिए सर, क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चन थ्योरेटिकल पार्ट से आते हैं और वो बड़े मायने रखता है।
हम्म हम्म हम्म, अच्छा अच्छा अच्छा। हम्म हम्म
ज़्यादातर लोग क्या है कि उसको छोड़ देते हैं, तो वो अगर आपका कंप्लीट है तो आप टेक्नीशियन में बहुत आसानी से उसको कर जाओगे जंप।
हम्म हम्म
उसके बाद में आपका नॉर्मल जो मैथमेटिक्स और जीके का पार्ट आता है उसको आप कर सकते हो। बाकी एक सबसे बड़ी चीज़ है रेगुलरिटी।
हम्म हम्म
जैसे मैं जो मेरे से बड़े हैं वो भाई साहब बसराम जी, तो उनका जो रहा दसवीं पास करने के बाद में मेरा इधर सिलेक्शन हो गया, क्योंकि चार साल का हम एक साथ ही दसवीं पास किया था मैंने, तो मैं पास हो गया था, वो फेल हो गया था।
हम्म
तीन बार फेल होने के बाद में उसने चौथी बार पास किया, तो जब मेरा सिलेक्शन हो गया तो मैंने उसको गाइड किया और ढाई साल तक वो तैयारी करते रहे, लेकिन पेपर एक भी पास नहीं हुए।
हम्म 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 हम्म
इच्छा बहुत बार होती है कि एग्ज़ाम कब लगेगा, क्या लगेगा, मैं छोड़ दूँ, घर आ जाऊँ।
हम्म हम्म
तीज त्यौहार पे लोग घर भग जाते हैं। एक स्टूडेंट के लिए मेरे मायने में जो है तीज त्यौहार नहीं होते एक स्टूडेंट के लिए।
हम्म हम्म हम्म, अच्छा अच्छा हम्म हम्म हम्म,
अगर आप अपनी लाइफ में सेटल्ड नहीं हो, आपका गोल जो है उसको आप अचीव नहीं कर पा रहे हो, तो आप दीपावली पे सिर्फ एक दिन जाके भी आ सकते हो। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि आप दीपावली मनाओ, क्योंकि दीपावली मनाने के लिए आपके पास धन होना चाहिए, और धन के लिए आप जब तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए ज़्यादातर लोग करते हैं कि आपका एक दिन की पढ़ाई आपको एक महीने के पीछे ले जाती है सर।
बहुत ध्यान होना चाहिए, सही बात। हम्म ये बात सही है, बहुत ही गजब की बात बोली सर, इसके लिए मैं धन्यवाद दूंगा आपको, वास्तविक बात है।
आप हाँ, क्योंकि ज़्यादातर लोग इस चीज़ को नहीं समझ पाते। वो एक दिन दस घंटे पढ़ लेंगे, दूसरे दिन पढ़ेंगे ही नहीं।
आप दो घंटे पढ़ो कोई दिक्कत नहीं है, चार घंटे पढ़ो, लेकिन रेगुलरिटी पढ़ो। और जब मेरे ताऊ जी के लड़का जो उनके मन में भी नेगेटिव विचार आने लगे तो मैंने उनसे एक ही बात कही, कोई बात नहीं है, तेरा सिलेक्शन होगा, मैं बोलता हूँ, मेरा दावा है आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट होगा। ढाई साल तक एक भी पेपर फाइट नहीं किया और आज कोई सा पेपर देते हैं ना वो सब में सिलेक्शन होता ही होता है। अभी वो आरपीएफ से भी उन्होंने दिया था, उसमें रह गए थे, दौड़ में रह गए थे, फिजिकल में रह गए थे। अभी लाइनमैन है जोधपुर में, और उसके बाद में कम से कम चार पांच एग्जाम फाइट कर चुके हैं वो।
अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा।
तो यहाँ पे कोई इशू नहीं है कि आपको ये कि मेरे परसेंटेज इतना कम है या ज़्यादा है, यहाँ कोई मायने नहीं रखता। आपकी जो रेगुलरिटी है, आप जो तैयारी करते हो, उसमें आपका आगे जाके आपका फ्यूचर निर्धारित होता है सर।
हम्म, हम्म।
Thank you sir.
बहुत ही गजब की बात बोली है और मुझे भी बहुत आ, मतलब वंडर हुआ कि वास्तव में यार तीन बार बंदा दसवीं में फेल होने होने वाला भी क्या नौकरी प्राप्त कर सकता है, और वो भी एक नहीं कई। ठीक है, तो दोस्तों सब संभव है जीवन में, बस रेगुलर प्रैक्टिस जो सब सर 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 ने सब रेगुलर प्रैक्टिस, चाहे चाहे चार घंटे पढ़ो पाँच घंटे पढ़ो, लेकिन रेगुलर पढ़ो, मिस मत करो। अगर आप दीपावली पे चार दिन के लिए मिस कर देते हो तो समझ लो एक दिन में जब एक महीना तो चार दिन में चार महीने पीछे चले गए हो आप।
बिल्कुल सर,
ये चीज़ आपको ध्यान रखना पड़ेगा। ये बहुत ही गंभीर विषय की बात है जो सर ने पहुँचाई है, बहुत अमूल्य वचन आपके लिए बोला है, शायद आप इस बात को फॉलो भी करोगे। जी हाँ, और इस बात को ज़रूर ध्यान रखना, अगर गाँव पर भी जा रहे हो, घर पर भी जा रहे हो, तो आजकल डिजिटल ज़माना है, मोबाइल में भी चाहे दो घंटे रेगुलर पढ़ो, पर पढ़ना पड़ेगा, मिस मत करना, ठीक है।
बिल्कुल, आज तो बहुत सुविधा है सर।
और इसी बात को लेकर के एक लड़के का है मुरली का, एम के मुरली का, ठीक है, वाकड़े का, तो ये पूछ रहा है कि सर जी आप वर्तमान में किस पोस्ट पर आगे किस पोस्ट तक जा सकते हैं, मतलब प्रमोशन का लेवल पूछ रहा, कहाँ से स्टार्ट होता है कहाँ तक पहुँच सकते हैं।
सर प्रमोशन का रेलवे में जैसा मैंने बताया था कि मैं अभी एक ग्रेड वन हूँ। टेक्नीशियन में आपकी चार कैटेगरी मानी जाती है, वैसे तीन तो फर्स्ट सेकंड थर्ड के हिसाब से, जैसे थर्ड में आपका सिलेक्शन होता है, उसके बाद में सेकंड और फर्स्ट, फिर उसके बाद में आप मास्टर टेक्नीशियन कहलाते हो, जिसको हम एमसीएफ के नाम से बोलते हैं। और मास्टर टेक्नीशियन और आपका जो जूनियर इंजीनियर होता है उसकी ग्रेड पे सेम होती है।
अच्छा अच्छा।
तो वहाँ तक तो एक नॉर्मल वैसे भी जा सकते हो आप।
हम्म हम्म
उसके बाद में आप जूनियर इंजीनियर बन सकते हैं यहाँ से, अगर आप प्रमोशन से ले रहे हो और आपकी एक सही एज में, जैसे आज मेरी जिस एज में लगी है, तो मैं नॉर्मल सीनियर सेक्शन इंजीनियर तक नॉर्मल जाऊंगा और बहुत कम एज में पहुंच जाऊंगा उतने तक, तो वो कोई इशू नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
बाकी आपको रेलवे टेक्नीशियन बनते ही आपको मौका देती है कि 25 परसेंट एल डी सी कोटे से आप सीधे जूनियर इंजीनियर बन सकते हो।
बहुत बड़ा, बहुत।
और अब आपने अगर डिप्लोमा वगैरह भी अगर कर रखा है साथ में, तो उसके बाद में भी आपको ऑप्शन देती है कि आप सीधे ए डब्ल्यू एम का जो निकलता है तो वहाँ तक भी आप कर सकते हो।
हम्म हम्म
तो ये तो वहाँ तक आप जा सकते हो, आपके टैलेंट के ऊपर है, आपकी जिज्ञासा कितनी है।
हम्म हम्म
प्रमोशन बहुत कुछ है उसी रेलवे में, एक वहाँ पे जीएम लेवल भी होता है और उसी में एक नीचे का जो गैंगमैन लेवल और जनरल मैनेजर, दोनों पोस्टें हैं।
हम्म हम्म हम्म
आपकी चाहत क्या है, आप कहाँ जाना चाहते हो ये आपके ऊपर निर्धारित करता है। रेलवे का कोई बाउंडेशन नहीं है, उसको जीएम भी चाहिए सर, गैंगमैन भी चाहिए, दोनों ही चाहिए।
दोनों चाहिए।
तो आपकी चाहत कितनी है, वैसे टेक्नीशियन में लगने के बाद में भी आप एसएससी तक नॉर्मल आप जा सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है।
बहुत ही गजब की बात। तो कहने का मतलब प्रमोशन तो संभव है, ऐसा नहीं है एक बार आप एंट्री कर जाओ, बहुत मेहनत करके संघर्ष करके तो सब चीज़ पॉसिबल है, ठीक है। हाँ जी, एक लड़के का क्वेश्चन है कि आज का ज़माना थोड़ा सा और पहले के ज़माने में आपके जो कुछ एक अंतर आया है, एक तो लेवल को लेकर के सिलेबस का लेवल वर्तमान के और आज का, और तो और वर्तमान का पढ़ाई का लेवल, क्योंकि दो तीन साल से कोविड आ गया बीच में, तो ये कोविड ने भी बहुत परेशान किया और इस वजह से बच्चा ही चाह रहा है कि सर ऑनलाइन पढ़ूँ या ऑफलाइन पढ़ूँ, ज़्यादा बेहतर कौन सा है, थोड़ा सा इस बारे में गाइड कीजिएगा।
सर इसमें बिल्कुल आप सही है और क्वेश्चन भी सही है, क्योंकि हमारे टाइम में ये ऑफलाइन तो ऑनलाइन सुविधा तो थी नहीं और उस टाइम पे ऑफलाइन सुविधा ही थी। सबसे पहली बात तो आपका जो बिलीव लेवल है वो कहाँ तक है कि आप ऑनलाइन में भी पढ़ाई कर सकते हो और ऑफलाइन में भी कर सकते हो। एक्चुअली में जो कोचिंग संस्थान अपन जो भी है वो आपको एक सबसे बड़ी चीज़ सिखाती है कि जो मेरा मानना है, शायद हो सकता है किसी का मानना हो या नहीं हो, लेकिन कोचिंग आपको एक चीज़ सिखाती है कि आपको पढ़ने से ज़्यादा छोड़ना क्या है, क्योंकि हम बहुत सारी चीज़ें ऐसी पढ़ते हैं जिनमें हमारा टाइम बहुत ज़्यादा बर्बाद हो जाता है। तो कोचिंग संस्थान को अगर आप जिसको भी ज्वाइन कर रहे हो तो वहाँ से आपको एक गाइडेंस मिलता है। और उसके बाद में देखो ऑनलाइन तो कुछ टाइम के लिए पढ़ते हो, लेकिन ऑफलाइन आप जब अपनी खुद की स्टडी करोगे, ज़्यादातर ऑनलाइन पे भी बैठे रहना अच्छी बात नहीं है। हाँ, कुछ टाइम आप ऑनलाइन को दीजिए और उसके बाद में जो जो पढ़ाया गया है उसका डेप्थ आप अपने पास बुक्स रखिए उन चीज़ों की आप डेप्थ, क्योंकि आज का जो पैटर्न है तो पहले का एक पैटर्न था उसमें फैक्ट पूछे जाते थे, डायरेक्ट फैक्ट आते थे, लेकिन आजकल जो पेपर का सिलेबस जो चेंज कर दिया वो फैक्ट पे नहीं है। आपको उसके चारों तरफ की चीज़ें पता होनी चाहिए। आज चार ऑप्शन देते हैं, उनमें से ये लगता है कि यार चारों के चारों सही है, दो पे तो ऐसे लगता है कि ये तो कंफर्म ही है, तो वहाँ कहीं ना कहीं जाके आप नेगेटिव मार्किंग बहुत ज़्यादा करते हो, क्योंकि आपने केवल फैक्ट पढ़े होते हैं और फैक्ट जो भी पढ़ता है तो शायद कहीं ना कहीं वो गलतियाँ होती है। तो फैक्ट पढ़िए, लेकिन फैक्ट के साथ साथ आप वहीं पे उस बुक के उस, उस साथ में रख के, जैसे आप किसी भी चीज़ को पढ़ रहे हो नॉर्मल में, अगर आपके सामने कोई भी शब्द आ गया, जैसे संसद कोई शब्द आ गया, तो आपको तभी बुक निकालनी चाहिए और पूरा संसद के बारे में पढ़ना चाहिए कि संसद की क्या है रूपरेखा, कैसे संसद का निर्माण होता है, ये सारी चीज़ें जो भी है ना वहीं पे पढ़ लेनी चाहिए। आपको फैक्ट भी याद हो गया और उसके आगे पीछे का भी याद हो गया, तो आप पेपर को बहुत अच्छे से हल कर पाओगे। और आज का जो पैटर्न है वो करंट जीके से लेके जोड़ा गया है। करंट जीके में आप जो भी पढ़ते हो बहुत सारी चीज़ें, आप अखबार में भी लोग क्या करते हैं सर कि पूरा अखबार ही पढ़ने स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन स्टूडेंट के लिए पूरा अखबार नहीं होता सर। स्टूडेंट के लिए सिर्फ तीन पेज होते हैं अखबार के, उन तीन पेजों के अलावा जो सत्रह अट्ठारह पेज जो भी आते हैं ना, उस पर टाइम बर्बाद करना ही नहीं चाहिए स्टूडेंट को। और आपको वहाँ पे कोई भी घटना हुई है, कोई भी शब्द अगर आया है तो पास में आपकी बुक होनी चाहिए, आप उस शब्द को वहाँ से देखिए, पूरा बुक में उसका डिटेल आपको परमानेंटली याद हो जाएगा।
शायद आप वैसे रट्टा मार के याद करते कभी नहीं होता, लेकिन वो चीज़ देखी उधर याद किया, आपको परमानेंट याद हो जाएगा और आपका जहाँ पे भी आपका वो क्वेश्चन आता है तो आपको तुरंत क्लिक करेगा और उसे नोट किए।
हो सके तो उसको नोट कर ले, है ना?
बिल्कुल सर।
हाँ।
तो यही है सर तैयारी करने का, तो कि तैयारी आप रट्टा ना मारे, कम से कम समझने की, लॉजिक समझने का कोशिश करें कि ये चीज़ है तो क्यों है, इसके पीछे का कारण क्या है।
हम्म हम्म हम्म।
ये सारी चीज़ें अगर समझोगे तो आप आराम से उन चीज़ों का जो आज का पैटर्न है उसके अकॉर्डिंग आप फाइट कर पाओगे सर।
हम्म। बहुत शानदार।
Thank you sir.
एक बच्चे का और क्वेश्चन है, वो ये बोल रहा है कि सर लास्ट टाइम इसका जो है इसने पॉलिटेक्निक कर रखी, क्वालिफिकेशन योग्यता इसकी पॉलिटेक्निक है, इसमें जो है इसका सिलेक्शन जो है हो गया था, लेकिन ये साइको में फेल हो गया, लोको-पायलट में साइको होता है, ठीक है ना, उसमें फेल हो गया, तो इसको टेक्नीशियन क्यों नहीं मिला, कुछ बता पाओगे?
हम्म, हम्म, बिल्कुल सर। सर उसमें एक्चुअली में वैसे देखो ये नया पैटर्न आ चुका है, पहले हमारे टाइम पे ये चीज़ें नहीं थी, टेक्नीशियन अलग फॉर्म भरे जाते थे और लोको-पायलट के अलग थे। लेकिन आजकल क्या कर दिया कि आपको चूज करना, प्री एग्जाम के बाद में आप चूज कर सकते हो, आप टेक्नीशियन में जाना चाहते हो या लोको-पायलट में जाना चाहते हो। तो शायद कहीं ना कहीं आपने लोको-पायलट चूज किया होगा और वहाँ पे जो सिलेक्शन करता बैठे हैं फिर वो किस हिसाब से देखते हैं, वो उनका रूल रेगुलेशन जो होता है सर वही इस चीज़ को ज़्यादा क्लियरफाई कर पाएंगे, क्योंकि अपन आरआरबी भर्ती बोर्ड से है नहीं तो अपन इतना बता नहीं सकते, तो वो चीज़ अपन क्लियर भी नहीं कर पाएंगे। बाकी यही है कि आप क्या चूज करते हो, वहाँ पे जो ऑप्शन दिए जाते हैं उसमें आपने वो चूज किया है तो उसके आधार पे आपको शायद रिजेक्ट किया सर।
बहुत बढ़िया, बहुत। अच्छा मैं बता दूं इसका कारण, निराश ना हो, ठीक है, मैं बताता हूँ। इसकी एक वजह है कि आपकी क्वालिफिकेशन डिप्लोमा है, और डिप्लोमा बेसिस पे या तो इंजीनियर बेस पे फॉर्म भर सकते हो तो आपका जेई में सिलेक्शन हो जाएगा, पहली बात। अब जेई वाला जो है, देखिए लाइटे वाला जेई में नहीं जा सकता, इसी प्रकार से डिप्लोमा वाला लोको-पायलट के लिए एलिजिबल है लेकिन टेक्नीशियन के लिए नहीं है, तो उसकी योग्यता ही नहीं है वो, समझ रहे हो?
जी सर, बिल्कुल सर।
जब क्वालिफिकेशन ही नहीं है तो आप टेक्नीशियन में कैसे जा सकते हो? केवल और केवल लोको-पायलट में ही जा सकते हो आप, या फिर इंजीनियर का अगर फॉर्म भरते हो तो उसमें जा सकते हो। ये दो पोस्ट आपके लिए है। ओके, हाँ, टेक्निकल में एक शर्त पर जा सकते थे आप, अगर बारहवीं में पीसीएम लेवल के हो तो उसमें पीसीएम की दो टेक्नीशियन की पोस्ट निकलती है, एक तो सिग्नल मेंटेनर, एक सिग्नल टेलीकम्युनिकेशन, उस केसेज में आप जा सकते हो, ठीक है। तो निराश ना हो, ठीक है, इसलिए आपको जो है अब वापस लगे रहो। आपके लिए जेई की वैकेंसी आती है उसमें आवेदन कीजिएगा, इसके बाद में फिर से लोको-पायलट की आएगी उसमें भी आवेदन कीजिएगा। और एक बच्चे का बहुत ही शानदार जो क्वेश्चन है कि सर जो है इसरो में, इसरो के बारे में आप जानते होंगे अच्छे से, Indian space research centre, ISRO में किस प्रकार का फ्यूचर है, आपको क्या लगता है थोड़ा इसरो के बारे में?
सर जिस चीज़ के बारे में आप पूछ रहे हो तो उसमें तो वैसे भी फ्यूचर ही फ्यूचर है, उसके बारे में तो देखो <laughs> अब आप अगर इसरो में सिलेक्शन ले पाते हो तो मेरे हिसाब से तो बेस्ट ही है, वहाँ पे आपको और कुछ बेहतरीन करने का भी आपको मौका मिलेगा। तो वो चीज़ें तो एक अलग पार्ट हो गया, क्योंकि इसरो के बारे में जब अपन को थोड़ा नॉलेज है, जब हम इसरो को इस तरीके से देखते हैं कि भाई इंडियन स्पेस एजेंसी जो है, तो वहाँ पे आपको कुछ नया भी तो सीखने को मिलेगा ना, और बाकी सुविधाएं हैं तो सुविधाएं तो और भी अच्छी मिल सकती है।
ये तो वहाँ जाने के बाद में जो वहाँ का बेस्ट होगा वही बता सकता है, बाकी अच्छी चीज़ है सर इसरो की।
बिल्कुल, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। देखिएगा एक बात बताऊँ, हिंदुस्तान की सबसे राजा नौकरी है इसरो की। मेरे स्टूडेंट लगे हुए हैं, आपको मैं नॉलेज दूँ, सबसे राजा नौकरी सर इसरो की, और सबसे ज़्यादा फैसिलिटी जो है इसरो की है, ठीक है।
बिल्कुल सर, वो तो होगा ही। बिल्कुल सर,
आपको फाइव डेज वीक है, ठीक है, ये भी नहीं कि भाई कंटिन्यूस ना, कोई ये नहीं। इसरो की सबसे बेस्ट हम बेस्ट नौकरी डीआरडीओ की इसरो की दो पोस्ट ऐसी है जिनकी सबसे बेहतरीन दुनिया की, मतलब हिंदुस्तान की नौकरी होती है ये, ठीक है, इंडियन स्पेस रिसर्च नौकरी है।
बिल्कुल सर,
अगर आपको कहीं भी इसरो में मौका मिले तो मैं कहता हूँ रेल फैले दुनिया भर की छोड़िए और उसमें जाइए, उससे बेहतर नौकरी आपकी नहीं हो सकती दोस्तों, ये आपको मैं बताता हूँ, एकदम फैक्ट सत्य बात बता रहा हूँ, ठीक है।
बिल्कुल सर।
चलिए आगे बात बताइए। यहाँ पर देखिए एक और क्वेश्चन है बच्चे का कि सर आगे क्या लगता है कि आ, मतलब वैकेंसी आएगी कि नहीं आएगी लोको-पायलट की, टेक्नीशियन की या ग्रुप डी की, लोको-पायलट की टेक्नीशियन की वैकेंसी का क्या लगता है, थोड़ा सा बताइए, आएगी कि नहीं आएगी, क्या लगता है जिस प्रकार से सुन रहे हैं अपन?
सर देखो वो वैकेंसीज का तो ये है कि आपको हम हर चीज़ को देखते हैं, हर एंगल से आप चेक कर सकते हो, क्योंकि ट्रेनें चल रही है तो लोको-पायलट चाहिए चाहिए चाहिए।
जी जी
तो कहीं माइंड में अपनी ये सोच के बैठ जाएं कि यार इनकी कोई वैकेंसी नहीं आएगी, तो लोको-पायलट की भी आएगी, टेक्नीशियन की भी आएगी, क्योंकि ट्रेन चल रही है तो उनका मेंटेनेंस करने के लिए टेक्नीशियन भी चाहिए।
हम्म हम्म
तो और आज जो अभी पहले जितने भी लोग लगे हैं वो रिटायरमेंट हो रहे हैं, वैकेंसीज खाली हो रही है।
हाँ ये सबसे सही बात। हम्म हम्म
तो एक वो पूरा पैनल तैयार होता है, तो जिस तरीके से जिस वर्ष में जो वैकेंसीज खाली होती है उस अकॉर्डिंग आपकी वैकेंसीज निकाली जाती है।
हम्म हम्म
तो कहीं ना कहीं ये जो 2000 मतलब 19 से इसका स्टार्टिंग ज़्यादा हुआ है, 2025 तक मेरी जो संभावना है इस दौरान काफ़ी सारी वैकेंसीज आएंगी, क्योंकि जो पहले लोग लगे थे उनका रिटायरमेंट एज यही है।
हम्म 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 हम्म
2025 तक ज़्यादातर रेलवे के पुराने कर्मचारी खाली हो जाएंगे।
हम्म हम्म
अब जब पोस्टें खाली होंगी तो उनको कहीं से न कहीं से तो भरना पड़ेगा ना। तो निश्चिंत हो जाइए, आप तैयारी में रेगुलर बने रहिए।
सही बात है,
कभी हो सकता है कि साल छः महीने का जो लेट होता है इस वजह से आप डिमोटिवेट ना हो, अपनी तैयारी को ना छोड़ें, क्योंकि एक बार तैयारी छोड़ दी तो उसको रिकवर करने में उतना ही टाइम लग जाता है आपको, और वहीं पे गलती हो जाती है, वैकेंसी आ जाती है और हम लटकते रह जाते हैं।
सही बात, ये बात है।
तो कम से कम रेगुलरिटी ना छोड़ें और वैकेंसीज आएंगी, निश्चिंत रहिए, क्योंकि रेलवे को लोगों की ज़रूरत है तो रेलवे चल चलेगी भी तो सही, वैसे कैसे चलेगी बिना <laughs> लोगों के रेलवे चलेगी कैसे?
हम्म हम्म
तो वैकेंसीज आएंगी, आप सिर्फ अपनी तैयारी पे ध्यान दें सर। Thank you
बहुत बढ़िया। देखिएगा इसका मतलब ये है कि वैकेंसी को लेकर के आप बिल्कुल भी चिंतित ना हो, वैकेंसी ज़रूर से ज़रूर आएगी क्योंकि भर्तियाँ आ रही है। और सर जहाँ आप काम करते हो प्रत्येक महीने प्रति महीने कितने लोग रिटायरमेंट होते हो लगभग वहाँ से आई आइडिया
सर लगभग हमारे शॉप से अगर देखा जाए तो कम से कम 20 से 25 लोग हर महीने रिटायर होते हैं एक जगह से।
सोच रहे हो ना, एक ही जगह से जहाँ 2500 कर्मचारी कार्य करते हैं, ठीक है ना, हाँ, तो लगभग 2500 कर्मचारी कार्य करते हैं, उसमें से 20 से 25 जने प्रत्येक महीने रिटायर्ड हो रहे हैं।
हाँ हाँ, लगभग इतने।
अगर यही डिवीजन को काउंट करें अपन, जैसे कोटा डिवीजन की बात कर लेते हैं, तो आपके हिसाब से आइडिया कोई फिक्स नहीं?
सर आइडिया तो वैसे अगर देखा जाए तो काफ़ी सारे लोग हैं जो हमारे जिस हिसाब से हमारे देख रहे हैं, तो लगभग ये मान लो कि 50 से 100 के बीच में तो होते ही होते होंगे, इतना तो कम से कम मान के चलता है कोटा डिवीज़न में ये वैकेंसियाँ खाली होती हैं।
हाँ हाँ हाँ
लेकिन इसमें से क्या है कि जैसे पूरी जो पोस्टें हैं, क्योंकि आज टेक्निकल ज़माना आ चुका है तो सारी पोस्टें भरना संभव नहीं है, सारी पोस्टें नहीं भरते, लेकिन कुछ पोस्टें हैं जो उनको भरना ही पड़ेगा।
हाँ, जैसे लोको-पायलट वगैरह इस टाइप।
हाँ, लोको पायलट है, टेक्नीशियन भी भरना पड़ेगा।
हम्म हम्म।
कुछ जैसे मशीनें वगैरह आ गई तो हो सकता है जहाँ पहले दस व्यक्ति काम करते थे, लेकिन आज पाँच की ज़रूरत तो वहाँ पे भी है, तो पाँच वैकेंसी लैप्स हो सकती है, लेकिन पाँच तो भरेंगे, तो रिटायरमेंट बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, तो वो वैकेंसी आएंगी आएंगी सर।
हाँ हाँ, भरेंगे, सही बात। हम्म हम्म। बहुत बढ़िया, समझ रहे हो बात को। तो रिटायरमेंट बहुत ज़्यादा है। ये तो एक डिवीजन का हाल बताया कि 50 से 100 जो है वैकेंसी, मतलब लोग रिटायरमेंट के करीब पहुंच रहे हैं। प्रत्येक महीने की बात चल रही है। आप सोचो पूरे डिवीजनों में जो है पूरा हिंदुस्तान है, इतने डिवीजनों में कितने लोग रिटायर्ड हो रहे होंगे ये आप कल्पना कर सकते हो, और कितनी पोस्टें खाली हो रही होंगी प्रत्येक महीने ये आप कल्पना कर सकते हो। और दूसरी बात है कि वैकेंसी आपकी आएगी, बस शर्त तैयारी की जरूरत है। जिस प्रकार सर आपको बराबर एक चीज़ के एक एक चीज़ के लिए गाइडेंस कर रहे हैं। एक मुरलीकांत का एक और क्वेश्चन, सर जी जॉब लगने के बाद, आईटीआई में जॉब लगने के बाद डिप्लोमा कर सकते हैं कि नहीं, ये है थोड़ा क्वेश्चन।
सर डिप्लोमा की बात यह है कि आपने आईटीआई की है तो आप डिप्लोमा कर सकते हो। ये मैंने एक चीज़ कही थी, चाहत क्या है आपकी, आपकी चाहत को कोई नहीं रोक सकता।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म
ऑप्शन से हो सकता है कि आपको अलग चूज करना पड़ जाए, जैसे रेलवे के हिसाब से है तो आप रेलवे से परमिशन लेके भी आप कर सकते हो।
हम्म हम्म हम्म
आपको हायर एजुकेशन के लिए कभी नहीं रोका जाता। जैसे मैंने मैं सेकेंड ईयर में ही आया, उसके बाद मैंने यहाँ से परमिशन ली, फाइनल ईयर किया मैंने, तो यहाँ पे आपको ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपके पास बाउंडेशन लगाया जाता है।
हम्म हम्म हम्म
हाँ, ये होता है कि जैसे कई बार ये कहा जाता है कि आप एनओसी जब लेते हो तो कि विशेष परिस्थितियों में आपको अपनी छुट्टी के साथ ही रहना पड़ेगा।
हम्म हम्म। एनओसी क्या होती है सर, ये थोड़ा सा बच्चों को बताइए।
नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट होता है कि मैं जो डिग्री ले रहा हूँ इससे रेलवे को कोई आपत्ति तो नहीं है। अगर आप पूर्व सूचना देते हो तो वहाँ से आपको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट दिया जाता है सर।
हम्म हम्म हम्म।
और उस ऑब्जेक्शन जो अब उसने ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट दे दिया कि आपका कोई ऑब्जेक्शन नहीं, आप कर सकते हो, तो आप उस एजुकेशन को ले सकते हो और उसका फ़ायदा भी ले सकते हो क्योंकि आपने उससे पहले परमिशन ली है सर।
बहुत बढ़िया। तो उसमें रेल को या किसी को भी कोई शिकायत नहीं है, राइट?
कोई शिकायत नहीं है। बिल्कुल सर।
यही है ना? हाँ, बहुत ही बढ़िया, गजब की बात। चल अच्छा बेटा, देखिएगा आपका क्वेश्चन हो गया, ठीक है ना। एक है सर, मैं डीजल मैकेनिक से हूँ, आईटीआई कर रहा हूँ, क्या लोको-पायलट बन सकता है डीजल मैकेनिक वाला?
सर जैसे हमारे ज़माने की बात करते थे तो डीजल मैकेनिक का नाम आते ही लोको पायलट आता था सर।
आज भी वही है सर।
<laughs> तो, तो ये तो क्वेश्चन मतलब आप दिमाग से निकाल दीजिए क्योंकि शुरू से ही डीजल मैकेनिक को बनाया ही लोको पायलट के लिए था। एक तरीके से देखा जाए तो आप निश्चिंत होकर लोको पायलट बनिएगा, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है सर।
हम्म, ये बात ठीक है बेटा, तो लोको-पायलट बन सकते हो आप, निश्चिंत रहिए, कोई दिक्कत नहीं, श्योर आपकी योग्यता बिल्कुल एलिजिबल हो उसके लिए। हाँ जी, एक साल की होती है भले ही, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है जी हाँ, ओके। जितने भी ट्रेड वाले हैं ना सब लगभग लगभग बन सकते हैं, ठीक है जी हाँ। एक लड़के का गारंटी बेस में बेस्ट रहेगा या फिर ऑफलाइन बेस्ट रहेगा, ऑनलाइन में बेस्ट रहेगा या ऑफलाइन बेस्ट रहेगा, इनका थोड़ा सा एक क्वेश्चन है, ठीक है। हाँ ये है।
सर जैसा मेरा मानना है आप कहीं पे भी ऑफलाइन ज्वाइन करते हो, जो पहले के सिचुएशन थे वो अलग थे, आज के सिचुएशन अलग हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप किसी भी एक घंटे की क्लास को अगर आप ऑफलाइन लेने जाते हो तो आपके कहीं ना कहीं तीन से चार घंटे ख़राब होते हैं सर।
राइट बात है। हम्म।
आप एक घंटा जाओगे, आओगे, तैयारी करोगे, उसके बाद में भी आपका माइंडली डिस्टर्बेंस होगा सर।
हम्म हम्म।
एक बच्चे के लिए टाइम की बहुत बड़ी वैल्यू होती है मेरे हिसाब से तो।
हम्म
शायद लोगों को क्या लगता है वो उनके हिसाब से हो सकता है।
हम्म।
जो चीज़ हम ऑनलाइन में भी सीख सकते हैं ऑफलाइन में, क्योंकि आज ऑनलाइन का पैटर्न वो ही ऑफलाइन जैसा हो गया। आप ऑफलाइन क्लासरूम में जाके बैठ रहे हो, वो ऑनलाइन में भी आपको वही क्लासरूम मिल रहा है।
हम्म हम्म।
तो कहीं ना कहीं जो टाइम की जो आपकी बचत है वो बहुत अच्छी हो जाती है इसमें।
हम्म हम्म हम्म
दूर दराज के जैसे लोगों की पहले शिकायत थी, मैं तो गांव में रहता हूँ, मैं यार कैसे जाऊँ, मेरे पास पैसे की थोड़ी ज़्यादा कमी है, मैं कमरा नहीं ले सकता।
हम्म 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 हम्म
तो आज ऑनलाइन जो सुविधा हो गई है उससे आपके इन सारे क्वेश्चनों का सोल्यूशन मिल चुका है सर।
अच्छा अच्छा हम्म।
एक बच्चे के पास में, जैसे मेरे खुद के पास में समस्या थी सर, मैं क्योंकि मेरा बैकग्राउंड बहुत उस हिसाब से है, मैं तैयारी करने के लिए रूम लेके नहीं रह सकता था।
हम्म। हम्म हम्म
मेरे जैसे बच्चों के लिए तो आज ऑनलाइन जो है ना एक वरदान साबित होगा सर।
हम्म। हाँ हाँ।
ऑनलाइन में आपका टाइम भी बचत होगा, आपका पैसा भी बचत होगा, जिज्ञासा आपकी है, घर बैठे भी आप तैयारी कर सकते हो। हाँ, एक ज़रूर फ़र्क पड़ता है एक माहौल का।
हम्म हम्म हम्म
अगर आप ऑफलाइन में जहाँ पे रहते हो एक अच्छा माहौल है तो वहाँ कंपटीशन का जो भाव आ जाता है ना, वो ऑफलाइन में एक प्लस मिलता है आपको कि आप अपने कोई भी क्वेश्चन का डिस्कस करना, लेकिन वो भी एक अच्छे माहौल में।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर आप वहाँ पे भी गलत माहौल में हो तो ऑफलाइन आपको बहुत पीछे भी ले जाएगा, वो ड्रॉबैक भी है उसका, एक प्लस भी है कि आप एक अच्छे माहौल में, क्योंकि माहौल का सबसे बड़ा गेम होता है, आप जिस एनर्जी में रहते हो आपको उसी एनर्जी के लोग वहाँ पे मिलेंगे और उसी एनर्जी से आप सफलता की तरफ जाओगे सर।
हम्म। हम्म हम्म।
तो ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों ही तरीके अच्छे हैं। बाकी टाइम के हिसाब से अब आज का हिसाब देखा जाए, नया जो युग है उस हिसाब से ऑनलाइन प्लेटफॉर्म बहुत बेहतरीन प्लेटफॉर्म जो एक वरदान साबित होगा लोगों के लिए, बहुत बेस्ट मानता हूँ मैं सर।
बहुत ही बढ़िया और शानदार बात यह है कि जो टाइम को लेकर बात बोली बहुत अच्छी बात है। इसके अतिरिक्त एक और विशेष बात मैं बता देना चाहता हूँ कि इसमें लाइव सेशन होता है। लाइव सेशन में आजकल वैसा ही होता है जैसा आप ऑफलाइन में पढ़ रहे हो, ठीक, डिट्टो कोई प्रॉब्लम नहीं।
बिल्कुल सर।
लाइव सेशन में क्वेश्चन भी पूछ सकते हो, यहाँ तक कि आवाज़ का भी ऑप्शन होता है सर, उधर से बोलेंगे हमें आवाज़ देगी, सबको सुनाई देगी क्या क्वेश्चन पूछा, तो सब सुविधाएं।
तो ये बहुत अच्छी बात है सर।
और यहाँ तक कि जूम के थ्रू करते हैं तो सबकी शक्ल भी दिखाई देती है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। लाइव में भी पूरी आज के समय में जितनी सुविधा चाहते हैं सब कुछ मिलती है।
और एक सुविधा
जैसे बच्चा कोई क्वेश्चन पूछता है तो मैं क्लिक करूंगा तो यहाँ से उसकी आवाज़ आएगी, अपन को सबको सुनाई देगा। हाँ।
एक सुविधा ये भी है ऑनलाइन की, सबसे बड़ी सुविधा ये है कि आप जहाँ पे भी बैठे हो, कहीं पे भी हिंदुस्तान के किसी भी कोने में बैठे हो, आप जिस फैकल्टी से आप सीखना चाहते हो वो ऑनलाइन में सीख सकते हो, ऑफलाइन में नहीं सीख सकते।
हम्म हम्म हम्म। हाँ, कहने का मतलब हिंदुस्तान की बेस्ट फैकल्टी आपकी मुट्ठी में, हिंदुस्तान की बेस्ट फैकल्टी जिनको आप सोच नहीं सकते थे कि इनसे मैं पढ़ पाऊंगा, शायद वो आपकी मुट्ठी में।
बिल्कुल सर, बिल्कुल
जरूरी नहीं आप अपने गिने चुने चार जो टीचर है उन्हीं से पढ़े,
बिल्कुल सर, उन्हीं से पढ़े। आप बेस्ट चूज कीजिए ना, क्योंकि आप बेस्ट करना चाहते हो तो बेस्ट चूज कीजिए।
है ना।
आज आपको ऑनलाइन प्लेटफॉर्म इतना अच्छा मौका दे रहा है तो बहुत अच्छी सुविधा है।
हम्म हम्म हम्म। हाँ, जबकि आपके वहाँ पर ऐसी सुविधा नहीं थी कि बेस्ट टीचर थे ही नहीं, बेस्ट टीचर नहीं थे तो सर हम कैसे पढ़े।
नहीं, बिल्कुल। तो मजबूरी में उन्हीं से पढ़ना पड़ता था जो वहाँ पढ़ा रहे हैं। तो आप बेस्ट चूज कर सकते हो आज ऑनलाइन में, बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है मेरे हिसाब से तो।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा सर, मैंने एक और चीज़ इन बच्चों के लिए की, एक बच्चे का क्वेश्चन भी है कि सर ने जो है कि गारंटी बेच चला रखा, एक सामान्य बेच चला रखा। मैं थोड़ा सा नॉलेज देता हूँ सबको, फिर आपको जो भी लगे जैसा भी लगे सोच लेना, ठीक है ना। अभी हाल में मैं एक गारंटी बेच चलाया ऑनलाइन के लिए, जिसमें आपको स्टाम्प लिखकर एग्रीमेंट दे रहा हूँ, ठीक है जी। हाँ, दो साल के लिए वैलिडिटी, दो साल की वैलिडिटी में जो लगे लड़के को पाँच से सात घंटे लाइव क्लास मेरे साथ रहना पड़ेगा, फर्स्ट कंडीशन। दूसरी बात है कि उसमें जो है मैं एग्रीमेंट दूंगा, साथ में उसकी एट्टी परसेंट उपस्थिति ज़रूरी है, ठीक है, ये भी शर्तें हैं, ठीक है। उसमें अगर दो साल बाद उसका सिलेक्शन नहीं होता तो उसकी फीस एट्टी परसेंट वापस रिटर्न रहेगी, ठीक है, ये एग्रीमेंट है, ठीक है। और दो साल लगातार अगर कोई बच्चा पाँच से सात घंटे रोजाना पढ़ता है मेरे साथ में लाइव सेशन के अंदर, तो एक दो में एक दो घंटे वही पढ़ लेगा, तो आठ घंटे पाँच घंटे आठ घंटे पाँच घंटे रोजाना रेगुलर पढ़ेगा दो साल तक, क्या उसका सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा? ऐसे केसेज में मैं एक गारंटी बेच से चलाया हूँ जिसको आठ हज़ार रुपये शुरुआत में किया, अभी ही किया है मैंने कल से, ठीक है। बाकी ऑफलाइन का तो अलग है, ऑफलाइन की अलग बात है, तो वहाँ एक अलग सेशन, वहाँ तो लाख रुपये लेता हूँ गारंटी बेच के, ठीक है, उसमें अलग खर्चा लगता है। लेकिन बात बता रहा हूँ तो ये ऑनलाइन सेशन स्टार्ट किया तो बच्चा ये पूछना चाहता है कि हम गारंटी बेच में ले, तो सामान्य बैच में यही फीस जो है उसकी मात्र इकतालीस सौ रुपये, इकतालीस सौ निन्यानवे रुपये, मतलब बयालीस रुपये, और यही गारंटी बैच में उसके आठ हज़ार रुपये, ठीक है। और वो भी दो साल का और ये भी दो साल का, अंतर इतना सा का, ठीक है, हाँ जी। और उसमें रिटर्न नहीं है, बयालीस रुपये ले ले तो ले ले, बस उसका कोई नहीं जी, हाँ आपको पढ़ा दिया बात खत्म। लेकिन अगर दो साल बाद गारंटी बैच में नहीं होता तो उसका रिटर्नेबल भी एट्टी परसेंट, ठीक है। तो दोस्तों ये जो विमलेश बेटा आप पूछ रहे हो, तो मैं सर से इसके बारे में राय पूछ रहे हो आप, तो राय पूछ लीजिएगा।
सर जैसा कि आपने बताया तो बहुत अच्छी पहल कर रहे हो अभी इस चीज़ के लिए, और मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि गारंटी बेस पे आप बिल्कुल पढ़ सकते हो, लेकिन एक थॉट आपको माइंड से निकालनी पड़ेगी उसमें भी कि मैं दो साल में मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ तो मेरा तो एटी परसेंट वापस आ ही जाएगा। ये नेगेटिव सोच अपन को नहीं रखनी है। हाँ, बाकी जो आपने कहा कि छः से सात घंटे या पाँच घंटे जो भी वो आपके टच में रहेगा, कहते हैं कि आप जिस एनर्जी के टच में जितना ज़्यादा रहोगे आपका जो विचार शक्ति है वो उतनी ज़्यादा चेंज होती चली जाती है। जैसा सर के साथ में अगर आप पाँच से छः घंटे अगर टच में रहते हो तो वो एनर्जी जो ट्रांसफ़र करेंगे सर, तो कहीं ना कहीं वो आपकी लाइफ को बहुत बड़ा चेंजेज कर देगी। और मैं मानता हूँ कि वो सफलता के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हम ज़्यादातर नेगेटिव एनवायरनमेंट में रहते हैं। एक एग्जाम दे के आता है कोई भी बच्चा तो दस जने उससे पूछ लेते सिलेक्शन हुआ कि नहीं हुआ, तूने इतना दे दिया हुआ कि नहीं हुआ, यानी कि उसको मोटिवेट नहीं करते कि यार कोई बात नहीं, इस बार नहीं हुआ तो अच्छा पढ़, अगली बार ट्राई करना बहुत अच्छा हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं जो एनर्जी की जो पावर है वो आप अगर उनको गारंटी बेस पे दे रहे हो तो एक बहुत अच्छी सुविधा है कि मैं तो मानता हूँ कि उसी में आपको ज़्यादा से ज़्यादा लेना चाहिए इस सुविधा का लाभ। और ड्रॉबैक कुछ है भी नहीं, पर नेगेटिव विचार मत लाना कि मैं सिलेक्शन नहीं हुआ तो केवल आप इस पैसे को दोबारा रिटर्न करने के लिए आप कोई कोर्सेज नहीं कर रहे हो, आप सिलेक्शन आप सफलता के लिए कर रहे हो।
हम्म हम्म
तो सफलता का एक मूल सिद्धांत है, आपको उतना त्याग करना पड़ेगा। बिना त्याग के वो कहते हैं कि ज़िंदगी आपको कुछ नहीं देती, ज़िंदगी वही देती है, वही लौटाती है जो आप ज़िंदगी को दोगे। तो सफलता आपको तभी मिलेगी जब आप सर के साथ रेगुलर बनिए।
बहुत
और बहुत अच्छी बात है, पाँच से छः घंटे आपको मौका मिल रहा है साथ में लाइव रहने का, तो ये बहुत बेस्ट चीज़ है सर।
बहुत ही बढ़िया सर ने बोली है, ठीक है ना। मुरली बोल रहा है सर मैं एस सी से हूँ, आई टी आई वालों को भी एन सी वी टी sir S C V T में मतलब लोको-पायलट में फॉर्म भर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत थोड़ी है? एन सी वी टी जो स्टेट गवर्नमेंट की
सर हाँ, इसमें एक्चुअली में देखो मेरा को भी इसका पूरा क्लियर नहीं है, तो इसका आप सर आप ही आंसर दे पाओगे।
चलिए कोई नहीं, मैं
वैसे एनसीवीटी पहले बीच में जब हमारे टाइम पे था तब इस पे रोक लगा रखी थी, उसके बाद में शायद इसको हटा दिया गया हो उसके।
हाँ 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 अभी पूरे हिंदुस्तान की भर्तियों में सर एन सी वी टी और एस सी वी टी वैध होती है, कोई दिक्कत नहीं आती, लिखा हुआ आता साफ साफ, आई टी आई होना चाहिए बस, पहले था, हम्म अब हटा दिए, चिंता ना करें आप बेटा, ठीक है, इस चीज़ को लेकर बिल्कुल भी कंफ्यूजन ना रहे, ठीक है।
हाँ दोनों, हाँ तो वो पहले था वो अब नहीं है। हाँ वो सही है
सर एक ही क्वेश्चन है सर, गारंटी बेस में स्टूडेंट हॉस्टल में में भी वो बेटा देखेगा ऑफलाइन के लिए उसकी फीस बहुत ज़्यादा लाख रुपए, वो बाद में बात करेंगे, कारण क्योंकि उसमें पेपर वगैरह होता है, ऐसा नॉर्मली एडमिशन नहीं होता जैसे आप समझ रहे हो, पेमेंट बेस पे ही एडमिशन होना ये संभव नहीं है, ठीक है। चलिए उसकी बात बाद में करते हैं। मैं यहाँ पर बात बता रहा हूँ, देखिए हाँ आई टेस्ट है, टेक्नीशियन में आई टेस्ट कैसा होता है, आई का लेवल ज़्यादा स्टैंडर्ड रहता है या आंखें में जिसमें चश्मा लगी वो बन सकता है टेक्नीशियन?
सर, चश्मा वाला भी बन सकता है, क्योंकि अब जहाँ पे जैसे मैं टेक्नीशियन की दो कैटेगरी होती है, अगर आप ओपन लाइन में जैसे लगते हो सिग्नल वगैरह के हिसाब से उन पे देखा जाता है तो वहाँ पे थोड़ा सा आपको देखा जाता है। बाकी जैसे वर्कशॉप में या वैसे ज़्यादातर टेक्नीशियन में आप ए वन मेडिकल की ज़रूरत नहीं है कि आप ए वन हो गए तो ही आपका सिलेक्शन होगा, बी टू सी वन तक आपका मेडिकल चल जाता है, यानी कि जिनके चश्मा लगी हुई है ना उनका भी मेडिकल चल जाता है, ऐसा कोई इशू नहीं है। बस ज़्यादातर एक चीज़ और देखी जाती है जो कलर ब्लाइंड होता है उसका ज़रूर, जो भी वर्कशॉप वाला टेक्नीशियन है वो वहाँ पे भी चल सकता है, उसमें भी दिक्कत नहीं आती।
हम्म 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 हम्म
लेकिन जो ओपन लाइन में है थोड़ा सा उसका ध्यान रखा जाता है। बाकी आई का कोई ज़्यादा इशू टेक्नीशियन में मेरे हिसाब से नहीं आता, क्योंकि मेरे साथ जितने बहुत सारे लोग थे जिनका सी वन तक का शायद मेडिकल था, तो हाँ तो वहाँ तक आप ले सकते हो, तो चश्मा लग जाती है वहाँ तक तो सर।
सेवन ही मेडिकल होता है उसमें। हम्म
तो चश्मा के बाद में भी आप टेक्नीशियन में ज़्यादातर आई का इशू नहीं आता, ये लोको-पायलट में आता है सर।
हम्म हम्म हाँ लोगों का सिक्स बाई सिक्स चाहिए वहाँ
लोको-पायलट में आपका आई होना सिक्स बाई सिक्स, क्योंकि वहाँ पे आपकी जिम्मेदारी पर्सन्स की होती है, वहाँ बहुत कुछ देखना पड़ता है, तो वहाँ पे केयरिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वहाँ पे आई टेस्ट ज़रूरी है सर।
ज़्यादा। <laughs>
टेक्नीशियन में ऐसे कुछ नहीं है सर।
हम्म इसी बेसिस पे लोको-पायलट को पेमेंट भी ज़्यादा मिलता है, यही चलिए।
इसी रिस्क देखो, जहाँ पे रिस्क ज़्यादा होगी वो टाइम का भी रिस्क लेता है, जीवन का भी रिस्क लेता है, बहुत सारे रिस्क लेता है, तो रिस्क पे जहाँ पे भी आप होंगे आपको पैसा ज़्यादा ही मिलेगा सर।
हम्म सही बात है, राइट। हाँ
उसको पैसा लोगों को दिखता है कि लोको-पायलट को पैसा ज़्यादा मिलता है, लेकिन उसकी रिस्क देखिए, उसको फोकट में पैसा नहीं मिलता, वो बहुत रिस्क के साथ में रात भर जगता है, उसका टाइम का शेड्यूल ये नहीं पता होता कि उसको कब गाड़ी लेके जाना है कब आना है, तो वो बहुत सारी रिस्क है तब जाके पैसा मिलता है।
हाँ हाँ
रिस्क जहाँ पे भी लोगे तो पैसा अच्छा ही मिलेगा सर।
स्वाभाविक बात है। <laughs> बहुत गजब की बातें बता रहे हैं आप, इसके लिए धन्यवाद आपको कि बच्चों को आज बहुत ज़्यादा अच्छा डी मतलब एकदम फुली मोटिव कर रहे हैं, जो डिमोटिव करते थे आज वो भी मोटिव हो जाएंगे और आगे मतलब मुझे लगता है कि तैयारी करेंगे आपकी बात को करके। अच्छे लाइव में भी बहुत अच्छे सेशन में लड़के आ रहे हैं और मैं चाहता हूँ कि भाई हो अगर आपको ये सर जो आए अमूल्य समय निकाला और इस प्रकार से आपको मोटिव कर रहे हैं तो आपका भी एक फ़र्ज़ बनता है लाइक वाला बटन दबा दो और हो सके तो पाँच दस दोस्तों को शेयर भी कर दो सर, बनता है इतना तो, ठीक है ना, है ना।
बिल्कुल सर।
तो ये चीज़ आपको थोड़ा सा बनता है। दोस्तों ये चीज़ जो है, और एक और क्वेश्चन था, तो देखिएगा, हाँ तो ये कि लड़के का क्वेश्चन है कि लोको-पायलट का और टेक्नीशियन का सिलेबस सेम होता है कि अलग अलग?
सर वैसे तो आजकल जैसे दो एग्ज़ाम हो गई शायद मेरे हिसाब से, तो प्री एग्ज़ाम का तो लगभग सेम ही होता है।
हम्म।
उसके बाद में साइको वगैरह का जो है तो वो चेंज होता है, तो आप हाँ वो उसमें सेम ही कर दिया आजकल वो कैटेगरी, तो वैसा कोई इशू नहीं है।
चेंज होता है, केवल साइको चेंज रहता है, बाकी सीबीटी वन और सीबीटी टू बिल्कुल एक ही पेपर होता है ना। हम्म, ना तो वो सेम है, बस अंतर है तो साइको का जो किस लोको-पायलट में साइको हो जाता है और जिसका लोको-पायलट में साइको में सिलेक्शन नहीं होता, अगर उसके मेरिट में अच्छी है तो टेक्नीशियन में हो जाता है।
टेक्नीशियन में आ जाता है वो।
हाँ, अगर आईटीआई कर रखी तो सर ध्यान रखिए, हाँ है ना, डिप्लोमा कर रखा था, अभी क्वेश्चन आया था ना बच्चे का, तो वो डिप्लोमा वाला नहीं आ सकता, लेकिन जिसने आईटीआई कर रखी उसका टेक्नीशियन में आ जाता, मेरिट अच्छी रही तो ये फायदा उसको मिल जाता है ना।
बिल्कुल
हाँ, तो ये ALP की वैकेंसी कब आएगी तो बता दिया सर ने शायद एक बार, है ना, बता देना आपने बात होगी थी इसकी।
सर। हाँ, इस पे वैकेंसी तो आएंगी, अब सिर्फ आप तैयारी पे ध्यान दें, वैकेंसीज पे ध्यान ना दें मेरे हिसाब से तो, कि तैयारी पूरी रखें।
हम्म, हम्म, हम्म। चलिए एमपीटीयू की तैयारी कर सकते हो दोस्तों, वो भी कॉमन ही है। लोको-पायलट की तैयारी करते हो तो उसके अंदर सभी आ जाता है, क्योंकि सबसे बढ़िया और बेहतरीन सिलेबस होता है तो लोको-पायलट का। इसके अतिरिक्त टेक्निकल का कोई भी दो, है ना, हाँ फिर कोई सा भी दो
उसमें सब कवर हो जाते हैं सर, उसमें सब कवर हो जाते हैं। आप आप मान लो कि सौ की तैयारी कर रहे हो, अस्सी आएंगे ही आएंगे, सौ से बाहर थोड़ी जाएंगे।
आएंगे आएंगे सोचे। <laughs>
<laughs> भाई हाँ, सौ की तैयारी कर रहे हो तो अस्सी तो आएंगे ना। तो वही सेम चीज़ है, आप लोको-पायलट के सिलेबस टेक्नीशियन में कवर, टेक्नीशियन का कवर हो रहा है, तो आप तैयारी सौ के की है, आपको सब कुछ
हाँ। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, मतलब बेहतरीन जो है ना लोको-पायलट कहने का मतलब सो का मतलब समझ गया ना, तो लोको-पायलट की तैयारी कर रहे हो तो कोई सा भी एग्जाम दीजिए दुनिया का, सब उसमें कवर है, है ना, टेक्निकल, हाँ तो वो बेहतर एग्जाम है, तो कोई दिक्कत नहीं, ठीक है ना।
उसमें टेक्निकल फील्ड में तो सब आ जाते हैं उसी में।
तो आपको यहाँ पर जो है परेशान नहीं होना, एमपीटीयू का भी कवर कर सकते हो। एक ये मैं पर्सनली क्वेश्चन पूछ रहा हूँ तो थोड़ा सा, है ना, ये मेरा ही क्वेश्चन है, बच्चों का नहीं है।
हम्म, बिल्कुल पूछ सकते हैं सर, बिल्कुल
आपकी लाइफ में कोई ऐसी घटना जो आपको याद है ड्यूटी पीरियड में या ड्यूटी से पहले या आपके जीवन में कहीं पर भी ऐसा मोड़ आया जिसको आप कभी भुला ही नहीं पा रहे हो, अविस्मरणीय घटना बोलते हैं इसको, कुछ है?
सर। ऐसी तो घटनाएं तो बहुत सारी है, नेगेटिव पॉजिटिव बहुत सारी घटनाएं हैं। बाकी जैसा कि अभी हम ड्यूटी की बात करें, क्योंकि अब रेलवे से संबंधित है, मैं बाहर की कोई घटना सुनाऊंगा भी नहीं, रेलवे से संबंधित आज मैं बात कर रहा हूँ। तो रेलवे में कहीं पे भी जैसे कि आप जाते हो, हम टेक्नीशियन हैं तो टेक्नीशियन के हिसाब से बहुत सारी ऐसी घटनाएं होती है कि आपका लेवल जब आप अगर चेंज करना चाहते हो, आप कुछ एक्स्ट्रा मेहनत करके कुछ एक्स्ट्रा करना चाहते हो, तो बहुत सारे लोग आपसे ना जलन महसूस करने लग जाते हैं, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो उन चीज़ों का ऐसा कोई इशू नहीं है, आप अपना मन से खूब अच्छा कीजिएगा। घटनाएं बहुत सारी है, मैं सुनाऊंगा नहीं, उन चीज़ों पे जाऊंगा नहीं, क्योंकि वो बेसिक चीज़ें अंदर की चीज़ें हैं, वो अंदर ही रहे तो अच्छा है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
बाकी मेरे को बहुत अच्छा लगा। एक तो क्या है कि जैस, जैसे मैं आया तो यहाँ पे मेरे को स्टाफ बहुत अच्छा लगा, कोऑपरेटिव स्टाफ है तो बहुत अच्छी, जैसे आप आपके विचार के साथ में अगर आपका स्टाफ मिल जाता है तो उसमें आनंद ही बहुत कुछ आता है सर।
आनंद बहुत होता है, काम करने का मजा भी आता है।
तो ऐसा मेरे को यहाँ पे मिला।
हम्म, हम्म, हम्म। बहुत बढ़िया, देखिए अच्छी बात है। और मैं चाहता हूं कि सभी जो दोस्त हैं आप अपने दोस्तों तक शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। और सर ने बहुत ही अमूल्य अपना टाइम दिया है, इसमें जो आपके सारे क्वेश्चनों को, जितने भी क्वेश्चन इन्होंने पूछे हैं उनका आपने बहुत ही बखूबी और सेटिस्फाई जवाब दिया है। इसके लिए मैं और मैं भी गदगद हूँ और दोस्तों को भी कहना चाहूँगा बहुत ही अमूल्य वचन सर ने दिया। इतना।